Hello friends, you are most welcome in our channel tutorial planet. इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ का ideas that have helped mankind जो चैप्टर है जिसे बर्ट्रेंड रसेल ने लिखा है उसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पढ़ेंगे, जो आपके एग्जाम में अगर पूछा गया इस चैप्टर से तो पूछा जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बर्ट्रेंड रसेल का जन्म 1872 में और इनकी मृत्यु 1970 में हुई थी। पहले इस इनके बारे में हम लोग पढ़ते हैं, उसके बाद ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में दिखाऊंगा आपको, समझाऊंगा भी, ठीक है। और पूरा वीडियो अगर आपने अच्छे से ध्यान से देखा तो पूरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन याद भी हो जाएगा आपको। चलिए शुरू करते हैं। He was, वो थे, क्या सब थे? वो एक ब्रिटिश फिलोसफर थे। अगर आपने इस चैप्टर का लाइन बाय लाइन हिंदी नहीं देखा तो ज़रूर देखें, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में डाल दूंगा, ज़रूर देखें, ठीक है। वो एक अंग्रेज फिलोसफर थे, हिस्टोरियन थे, मतलब इतिहासकार थे, मैथमेटिशियन थे, एडवोकेट फॉर सोशल रिफॉर्म, सामाजिक उत्थान के मतलब समाज को सुधारने के लिए वकालत भी करते थे, पेसिफिस्ट एंड प्रोमिनेंट रैशनलिस्ट, ठीक, शांतिवादी थे, आदर्शवादी थे, तर्कवादी थे। प्रोमिनेंट रैशनलिस्ट मतलब विख्यात तर्कवादी, तर्कवादी थे, ठीक है, तर्क करने वाले व्यक्ति थे, किसी भी चीज़ को तर्क की कसौटी पर तौलने वाले व्यक्ति थे, हर चीज़ को तर्क के द्वारा समझाने वाले व्यक्ति थे। हिज कमेंट्स ऑन मतलब उन्होंने जो बातें कही, उन्होंने जो किताबें लिखी, ठीक, वो किस चीज़ पर लिखी, उनकी उनकी जो कमेंट्स, उनका जो कमेंट्स था, कमेंट का मतलब जैसे क्रिकेट का मैच होता है तो कमेंटेटर कम कमेंट करता है, या कोई पोस्ट लिखा होता है फेसबुक पे या इंस्टाग्राम पे, या अभी आप लोग वीडियो पे कमेंट करके बताइएगा जो कैसा लगा आपको वीडियो, तो आप कमेंट करेंगे, मतलब उस वीडियो के बारे में आप, आप आपको कैसा लगा, आप अपने मन में, आपके मन में वो अच्छा लगा या बुरा लगा, वो कमेंट करके आप बताते हैं, ठीक है। तो उन्होंने ये बहुत सारे टॉपिक्स पर उन्होंने कमेंट किया, मतलब उन्होंने उनके उनको जैसा लगा ये टॉपिक, मतलब सेक्स के बारे में, मैरिज के बारे में, पॉलिटिक्स के बारे में, रिलीजन के बारे में, धर्म के बारे में, साइंस के बारे में, साइकोलॉजी के बारे में, फिलॉसफी के बारे में, socialism, education, Christ, Jesus Christ जो भगवान है ईसाई धर्म के, मार्क्स, कार्ल मार्क्स का नाम आप लोगों ने सुना होगा, बुद्धा, भगवान बुद्ध के बारे में उन्होंने किताबें लिखी, ठीक है। इन 1950, 1950 ईस्वी में Russell was awarded Nobel Prize in for literature.
साहित्य के क्षेत्र में, साहित्य के लिए उन्हें नोबेल प्राइज़ दिया गया 1950 ईस्वी में। ये लाइन याद रखें, ठीक है। आगे, आगे है कि हिज वर्क्स, वर्क्स का मतलब होगा बुक्स, उनके द्वारा लिखी गई किताबें, किताबों का नाम, ठीक है। हिस्ट्री ऑफ वेस्टर्न फिलोसफी एक किताब है। दूसरा है human knowledge its scope and limits, ये दूसरा किताब है। तीसरा किताब का नाम है ऑथोरिटी एंड द इंडिविजुअल। उसके बाद किताब है has man a fact and fiction. उसके बाद है my philosophical development, conquest of happiness, marriage and morals, roads to freedom, in praise of idleness, why I am not a Christian. ये सारी किताबें हैं। हो सकता है एग्जाम में पूछ दे, लेकिन ज़्यादा नहीं पूछा जाता है, लेकिन इसमें से किसी एक किताब का नाम दे देगा और लिख देगा this book, uh, has been written by, और चार राइटर का नाम दे देगा। तो अगर आप याद करते हैं तो अगर, अगर पूछा गया तो आप आराम से लिख दीजिएगा, अगर नहीं पूछा गया तब तो बढ़िया बात है, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें आपको पूछा जा सकता है ऐसे कि Russell was awarded Nobel prize in literature in dash, और चार ईस्वी दे देगा 1950, 1960, 70, 80 ऐसे करके, तो आप लिख सकते हैं। उसके बाद उसके बाद ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि रसेल कमेंट्स ऑन, चार ऑप्शन दे देगा और इस चारों में से, उस चारों ऑप्शन में से, ये चारों में से कोई अगर एक है तो उसमें हम टिक लगा देंगे। उसके बाद ये पूछ सकता है ऐसे कि Bertrand Russell was a dash, और ऑप्शन में ए ब्रिटिश फिलोसफर और बाकी तीन गलत ऑप्शन देगा, तो उसमें से आपको करेक्ट ऑप्शन चूज़ करना है, ठीक है। तो इस तरह से इसमें से भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बना के एग्जाम में पूछा जा सकता है, पूछा जाता है और पूछा गया है, ठीक है। तो अगर आप इसको भी याद कर सकें तो अच्छी बात है। चलिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखते हैं और कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक कर दें, हमारा हौसला बढ़ता है, और चैनल को सब्सक्राइब कर दें क्योंकि पैसा नहीं लगता। सब्सक्राइब के बाद बेल आइकॉन दबा दीजिएगा तो हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगा और आप तुरंत उस वीडियो को देख पाएंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। ये रहा, देखिए सबसे पहले इस तरह से क्वेश्चन बनेगा, ideas that have helped mankind is written by dash. यहाँ पर चार ऑप्शन देगा, चार राइटर का नाम। आपको तो पता ही है कि ideas that have helped mankind is written by Bertrand Russell, ठीक है। चैप्टर राइटर याद करने का ट्रिक मैंने बताया है बीसों चैप्टर राइटर को। आपके बुक में जितने भी चैप्टर्स हैं प्रोज पोएट्री सेक्शन दोनों का मैंने ट्रिक बताया है, वो ट्रिक वाला वीडियो जरूर देखें, बहुत अच्छा वीडियो है, उसका भी लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। दूसरा क्वेश्चन है, the invention of dash was more important than domestication of animals.
एनिमल्स को पालतू बनाना, मतलब जानवरों को पालतू बनाने का जो आविष्कार है, उस आविष्कार से भी ज़्यादा बढ़िया, ज़्यादा इम्पोर्टेंट आविष्कार, महत्वपूर्ण आविष्कार किस चीज़ का आविष्कार था? एग्रीकल्चर, खेती का आविष्कार था। ठीक है, याद कर लीजिएगा। दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन है, in dash the last step was never taken. In China, China में अंतिम कदम नहीं उठाया गया। क्यों नहीं उठाया गया, कौन सा अंतिम कदम नहीं उठाया गया, ये आपको चैप्टर पढ़िएगा तो और अच्छे से समझ में आएगा। तो ऑप्शन होगा चाइना। चौथा क्वेश्चन है, civilization taught us to be dash. Civilization जो है, सभ्यता जो है, वो हमें क्या सिखाती है? अनसिविलाइज्ड होना सिखाती है, असभ्य होना सिखाती है, ह्यूमन होना, इंसान बनना सिखाती है। तो यस, ह्यूमन बनना, टू बी ह्यूमन, इंसान बनना सिखाती है सभ्यता। ठीक है, इलीगल, गैर कानून का, गैर कानूनी बनना नहीं सिखाती, वायलेंट, अहिंसक, हिंसक बनना नहीं सिखाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, dash was a commentator on a large variety of topics. खाली स्थान जो थे व्यक्ति, वो बहुत सारे टॉपिक के कमेंटेटर थे, बहुत सारे टॉपिक्स पर उन्होंने कमेंट्री किया, बहुत सारे टॉपिक्स पर उन्होंने अपना कमेंट किया। अभी मैंने बताया है कौन थे, बर्ट्रेंड रसेल थे, जिन्होंने बहुत सारे टॉपिक पर कमेंट दिया। ठीक है, अभी मैंने यहाँ पे दिया था सेक्स और भी कई सारे टॉपिक्स थे जिस पर उन्होंने कमेंट किया है, उन, उन्होंने किताबें लिखी है। अगला क्वेश्चन है, Bertrand Russell was a philosopher and a dash. Bertrand Russell philosopher थे और क्या थे? अभी मैंने बताया था कि इससे क्वेश्चन बन सकता है, देखिए बना हुआ है। क्या थे वो? हिस, हिस्टोरियन, हिस्टोरियल नहीं होगा, हिस्टोरियन, हिस्टोरियन, हिस्टोरियन थे, यस, इतिहासकार थे, इतिहास के बारे में उन्होंने लिखा है। केमिस्ट, दवा, दवा विक्रेता नहीं, पॉलिटिशियन नेता नहीं, सिंगर गायक नहीं थे, हिस्टोरियन थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सातवां नंबर क्वेश्चन है, Bertrand Russell was awarded in literature in the year. मतलब बर्ट्रेंड रसेल को नोबेल प्राइज से अवार्ड किया। Bertrand Russell was awarded, awarded Nobel prize in literature. साहित्य के क्षेत्र में बर्ट्रेंड रसेल को नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया। किस ईस्वी में? 1950 में। मैंने कहा था क्वेश्चन बनता है उस सबसे। अगला क्वेश्चन है, birds die of hunger during dash. चिड़िया भूख से मरती हैं कौन से मौसम में? तो यहाँ पर होगा विंटर सीजन, ठंडी के मौसम में चिड़िया जो है वो भूख से मरती हैं, इंग्लैंड में जहाँ पर ये रहते हैं उस देश में। ठीक है, वैसे हमारे देश में गर्मी के मौसम में ज़्यादा चिड़िया पक्षी मरती है क्योंकि पानी सूख जाता है और पानी पी, पानी के अभाव में, भोजन के अभाव में वो मर जाती हैं, लेकिन वहाँ पर ठंडी के मौसम में मरती हैं, होगा कोई कारण। इतना ही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था।
और कुछ बातें सुन लीजिए जो आपको एग्ज़ाम में काम देगा। जैसा कि पहली बात ये कि जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं बना रहा हूँ सबका पीडीएफ भी मैं आप लोगों को दे दूंगा, ताकि ताकि एग्ज़ाम के समय में आप लोगों को एग्ज़ाम की तैयारी करने में सुविधा हो, क्योंकि मैं आप लोगों की सुविधा के लिए ही बैठा हुआ हूँ। मेहनत कर रहा हूँ कि मेरे बिहार के किसी भी छात्र को पढ़ने में, इंग्लिश पढ़ने में कोई किसी तरह की परेशानी नहीं हो। दूसरी बात कि करीब एक हज़ार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का वीडियो मैं बना चुका हूँ। आप लोग चैनल में जाइएगा तो वहाँ पर प्लेलिस्ट मिलेगा। प्लेलिस्ट में अलग-अलग मतलब लिस्ट बना हुआ है, अलग-अलग टॉपिक का। क्वेश्चन आंसर का अलग है कि उसमें आपको सिर्फ क्वेश्चन आंसर मिलेगा। उसके बाद लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन हर एक चैप्टर का प्लेलिस्ट बना है कि प्रोज सेक्शन का, पोएट्री सेक्शन का। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैंने बनाया था दो तीन साल पहले, लेकिन स्टूडेंट क्या सोचते हैं कि ये क्वेश्चन जो है वो तो <clears throat> दो तीन साल <clears throat> पहले का बना हुआ है, लेकिन भैया दो तीन साल पहले जो अगर मैंने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनाया था तो इस साल जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा वो भी तो उसी में से ना पूछे, कहाँ से पूछेगा भाई, कहाँ से पूछेगा। तो आप लोग जा कर के वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी देख सकते हैं। शॉर्ट क्वेश्चन का भी वीडियो मैंने बनाया हुआ है, समरी का भी वीडियो मैंने बनाया हुआ है, तो वो सारे वीडियोज़ भी आप लोग देखें और नॉलेज बढ़ाएं, सीखें। बता दें कि ग्रामर और ग्रामर सेक्शन का जो है पच्चीस तारीख से मैं वीडियो बनाने वाला हूँ बोर्ड पे पढ़ा करके, क्योंकि ऐसे कॉपी पे ग्रामर का वीडियो नहीं बना पाऊँगा, अच्छे से नहीं समझा पाऊँगा, इसलिए बोर्ड पे ग्रामर का वीडियोस बनेगा पच्चीस तारीख से, ठीक है। तो वो भी देखें और अच्छे से लेटर लिखना, ऐसे लिखना, ये सब भी मैं सिखाऊंगा, वो सब भी आप लोग सीखें। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकॉन दबा दें। और चैनल में जब जाइएगा तो मेरा एक नया चैनल है प्राउड टू बी बिहारी, उसे भी सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा दें। उस पर मैं, मैंने सोचा है कि उस पर मैं इंग्लिश के अलावे बाकी सब्जेक्ट में पढ़ाऊँ, ठीक है। तो देखिए, thank you so much, bye bye, take care.